नमस्कार साथियों, आज सेवेंथ अप्रैल है और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इस दिन को हम विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाते हैं। हमारे धर्म ग्रंथों में भी कहा है कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, अर्थात शरीर धर्म के मार्ग पर चलने वाला एक साधन है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए प्राणनाथ ज्ञानपीठ ने इस पॉडकास्ट को आयोजित किया है, जिसमें हम आज बातें करेंगे स्वास्थ्य की, आहार की, आयुर्वेद की और विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ जैसे कि डायबिटीज़ और कैंसर पर भी चर्चा करेंगे। मैं हूँ डॉक्टर बबीता त्यागी और आज हमारे बीच हैं डॉक्टर प्रवीण जी, जो एमबीबीएस एमडी डॉक्टर हैं, जिन्होंने भारत के प्रतिष्ठित संस्थानों में जैसे कि पीजीआई, मैक्स और फोर्टिस जैसे संस्थानों में अपनी सेवाएँ दी हैं। उन्होंने जर्मनी और इंग्लैंड की यूनिवर्सिटीज़ में शोध का कार्य भी किया है। तो स्वागत है प्रवीण जी आपका हमारे इस प्रोग्राम में। तो सबसे पहला मेरा एक क्वेश्चन है प्रवीण जी कि जैसे कि हम आज स्वास्थ्य पर चर्चा कर रहे हैं, तो स्वस्थ रहने के लिए हम क्या खाएँ? क्योंकि यदि हम इंटरनेट पर जाते हैं, हम फेसबुक देखते हैं या फिर या यूट्यूब देखते हैं, तो इतना सारा कंटेंट अवेलेबल होता है हमारे पास कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें क्या खाना चाहिए या क्या नहीं खाना चाहिए। इस पर ज़रूर से ज़रूर कुछ प्रकाश डालिए।
First of all thanks for your kind words and ये जो पहला प्रश्न आपने पूछा है I think this question is very relevant question और uh, हम क्या खाएँ क्या ना खाएँ। आज यदि आप फेसबुक पर या यूट्यूब पर एक सर्च हिस्ट्री में जाते हैं, सर्च करते हैं about food and different kind of food patterns, आपको एक बहुत बड़ा कंटेंट मिलेगा और अल्टीमेटली सब कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। जहाँ तक विज्ञान की बात है, सरल भाषा में यदि मैं कहूँ तो विज्ञान ने, साइंस ने फूड को चार कैटेगरीज में डिवाइड किया है। सबसे पहला है कार्बोहाइड्रेट्स, जिसमें जितने भी सीरियल्स हैं जैसे गेहूँ, जवार, बाजरा, रागी, ये सब आते हैं। दूसरा है प्रोटीन्स, जिसमें दालें हैं, दूध है और दूध से बने जितने प्रोडक्ट्स हैं, पनीर है, दही है, ये सब आते हैं। तीसरा है फैट। फैट में क्या है? घी और तेल। इससे रिलेटेड जितने भी सब्सटेंसेस हैं, दो substances come under the category of fat. And the fourth one is minerals and vitamins, जो फ्रूट्स में होते हैं, जैसे आपने सुना भी होगा vitamin A, vitamin B, vitamin C. तो अब हम क्या खाएँ? तो science says it should be a balanced diet. आपको हर चीज को जो है, हर जो कैटेगरी है वो आपकी Diet में इंक्लूडेड होना चाहिए। और जो एक रूल ऑफ थंब है, जो मैं एक साधारण, एक सामान्य सिद्धांत जो है आपको बताना चाहूँ, तो जब भी आप भोजन करें तो आपका जो भोजन है, आपके सामने जो भोजन की थाली है, उसका जो आधा हिस्सा है, उसका जो आधा हिस्सा है, उसमें हरी सब्जियाँ होनी चाहिए। और वो हरी सब्जियों में भी आधी सब्जियाँ कच्ची और आधी सब्जियाँ पकी हुई। कच्ची सब्जी का मतलब क्या है? जो भी सलाद है। और एक बात यहाँ पर ध्यान देने योग्य है कि जब भी सलाद या सब्जी की बात आती है, सामान्य रूप से जनसाधारण में एक मान्यता होती है, एक जन जो जनरल कॉन्सेप्शन है कि जितनी महँगी सब्जी होगी या जो विदेशी सब्जी होगी वो उतनी ज़्यादा न्यूट्रिशियस है या उसमें उतने ज़्यादा जो न्यूट्रिशनल एलिमेंट्स हैं वो पाए जाते हैं। ये एक बहुत गलत कॉन्सेप्ट है। आपके जो भी जिस जलवायु में आप हैं, देश के जिस भौगोलिक परिस्थिति में आप हैं, वहाँ पर प्रकृति ने आपको जो भी उपलब्ध कराया है आपके शरीर के लिए वही सबसे उत्तम है। लोग गोभी छोड़ करके ब्रोकली लेकर के आते हैं और खीरा छोड़ करके एवोकेडो लेकर के आते हैं, विच इज़ टोटली रॉन्ग. जो भी सब्जी या फल आपकी जलवायु में आपको प्रकृति ने प्रदान किया है, आप उसको कंज्यूम कीजिए। और यहाँ पर मैंने जो सबसे बड़ा स्ट्रेस दिया कि half of your food plate should be vegetables, वो बहुत ज़रूरी है। अभी कुछ दिन पहले एक रिसर्च हुआ नॉर्वे के अंदर, तो उसमें यह पाया गया कि यदि आप 20 साल की उम्र से इस प्रकार का भोजन लेते हैं जिसमें सब्जियों की मात्रा और जिसमें सलाद फलों की मात्रा बहुत ज़्यादा है, तो आप अपनी आयु को 20 साल तक बढ़ा सकते हैं।
अच्छा।
और चाहे पुरुष है चाहे स्त्री है, वो अपनी आयु को एक सब्सटेंशियल नंबर में इंक्रीज कर सकता है। और ऐसा नहीं है कि ये केवल 20 साल के लिए है, और अगर आप 60 साल की उम्र में भी ये शुरू करते हैं तो आप अपनी आयु को 6 से 8 साल तक बढ़ा सकते हैं। और ये कोई साधारण स्टडी नहीं थी, इसमें 400 से ज़्यादा देशों के ढाई हज़ार से ज़्यादा वैज्ञानिक जुड़े थे, जिन्होंने 200 तरह के भोजन पर शोध किया और बीमारियों के 300 से ज़्यादा कारण ढूंढे कि कैसे वो भोजन से संबंधित होता है। तो उसका निष्कर्ष ये निकला कि यदि आपके भोजन में सब्जियों की मात्रा अधिक है तो आप अपनी आयु को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर एक जैविक तत्व है, वो आपको प्राण ऊर्जा देता है, जो हमारे आयुर्वेदा में भी वर्णित है। तो और अब ये तो हुई खाने की बात कि हम क्या खाएँ। अब अगला प्रश्न होता है कि कितना खाएँ, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। अगर साइंस के हिसाब से देखा जाए तो साइंस जो डब्ल्यू एच ओ है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, वो लिमिट सेट करता है। जैसे यदि कोई व्यक्ति ऑफिस में जाता है जिसका कोई ज़्यादा दौड़ धूप वाला काम नहीं है तो उसको 1800 किलो कैलोरीज लेना चाहिए। और अगर कोई बहुत हार्ड वर्क कर रहा है, जैसे कोई मजदूरी कर रहा है, भारी वज़न उठा रहा है, तो उसको 2200 से 2400 किलो कैलोरी लेना चाहिए।
अभी कैसे निर्धारित हो उसके लिए भी बहुत से पैमाने हैं, वो सब इंटरनेट पर मिल जाते हैं। जैसे एक चपाती है उसमें 70 से 100 किलो कैलोरी होता है, एक सेब में 50 से 60 किलो कैलोरी होता है, एक बड़े बनाना में 100 किलो कैलोरीज होता है, तो आप उसको देख सकते हैं। लेकिन फिर भी यदि एक साधारण रूप से जिसको रूल ऑफ थंब कहते हैं, अगर मैं आपको कहना चाहूँ तो मैं यही कहूँगा कि जब भी आप भोजन करने बैठे, जब आपको लगे कि अभी आपके पेट में एक रोटी की भूख शेष है, आप अपना भोजन छोड़ दीजिए, क्योंकि that is the stage when your stomach is partially full and there is there should be some space for the digestion of the food, क्योंकि अगर पेट पूरी तरह से भर जाएगा तो वो जो भोजन है वो पूरी तरह से पच नहीं पाएगा। तो सबसे पहले संतुलित आहार हो जिसमें सारी कंपोनेंट्स हो, उसमें आधा जो है वो हरी सब्जियां हो और उसमें भी आप अपने शरीर के अनुसार जितनी आपकी मांग है उतना खाएं। और एक रूल ऑफ थंब है कि जब आपको लगे कि अभी थोड़ी भूख शेष है, आप भोजन को तुरंत छोड़ दीजिए।
जी बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने। मुझे भी ऐसा लगता है कि हमारा शरीर मुझे लगे हमें खुद ही बता देता है कि अभी हमें और की आवश्यकता नहीं है, और स्वाद स्वाद में हम ज़्यादा खा जाते हैं और फिर बहुत सारी परेशानियां हमें होनी शुरू हो जाती हैं। और ये भी बिल्कुल सही बात है कि जैसी, जैसा उस, वहाँ पर जिस क्षेत्र में हम रहते हैं उस क्षेत्र में जैसी सब्जियां उस समय उस मौसम में हमें मिल रही हैं, उन सब्जियों को खाने से, जैसे डॉक्टर प्रवीण जी ने कहा, ये बहुत सही बताया आपने। एक दूसरी बात मैंने ये सुनी है कि जैसे हमारी दादी नानी हमेशा हमें बोलती थी कि रात को दही छाछ को नहीं लेना चाहिए या फिर दूध के साथ आप खट्टे फलों को ना लीजिए, तो इसको भी स्पष्ट करिए कि ये कहाँ तक इसमें सच्चाई है।
देखिए, जो परंपरागत रूप से बातें चलती आई हैं, ऐसा नहीं है कि वो सारी बातें सच हैं या सारी बातें सही हैं, उसमें बहुत अंधविश्वास भी है, रूढ़िवादिताएं भी हैं, लेकिन ये कहना कि सब कुछ गलत है ये भी ठीक नहीं है। ये जो कॉन्सेप्ट है जो अभी आपने बोला कि दही के साथ दूध नहीं लेना है या रात्रि को दही नहीं लेना, ये कॉन्सेप्ट आया कहाँ से? ये कॉन्सेप्ट आयुर्वेद से आया है। विज्ञान जो है वो सॉलिड एलिमेंट की रिसर्च करता है जिसको स्थूल कहा जाता है, लेकिन आयुर्वेद जो है उसने सूक्ष्म को देखा है, उसने सूक्ष्मतम को देखा है। विज्ञान के जो आयुर्वेद है, आयुर्वेद के अनुसार जो हमारा शरीर है, ये इसमें तीन गुण हैं, वात, पित्त और कफ। यदि ये तीनों सम अवस्था में रहते हैं तो हम स्वस्थ रहते हैं। यदि इसमें से एक गुण भी जो है उसकी अत्यधिकता हो जाती है तो उससे संबंधित हमारे शरीर में बीमारियां पैदा होने लग जाती हैं। और आयुर्वेद ये भी कहता है कि जो आप भोजन कर रहे हैं उसमें भी ये तीन तत्व हैं, वात, पित्त और कफ। तो कोई भोजन जो है वात को बढ़ाएगा, कोई पित्त को बढ़ाएगा, कोई कफ को बढ़ाएगा। तो यदि आपका पहले से ही एक गुण जो है वो कुपित है, मान लीजिए यदि किसी के अंदर कफ की अधिकता है, कफ की अधिकता होती है तो उसका लक्षण होता है कि उसको खांसी, जुकाम, नजला और सांस की बीमारियां, अस्थमा, ये सब बहुत ज्यादा रहता है। और यदि आप वो ऐसा भोजन कर रहा है जिसमें कफ की मात्रा बहुत ज़्यादा है, जैसे दही है, छाछ, खट्टी छाछ है, और वो भी रात्रि के समय जिस समय कफ की प्रवृत्ति और ज़्यादा प्रधान हो जाती है तो वो उसके कफ के गुण को और ज़्यादा विकृत करेगा तो उसकी जो समस्याएँ हैं वो और ज़्यादा बढ़ने लगेंगी। तो आ, हम अपनी प्रकृति के हिसाब से खाएँ, आयुर्वेद ने ये कहा। एक बहुत अच्छा उदाहरण है इसका कि एक ऋषि थे, एक आयुर्वेद में इस घटनाक्रम को समझाया गया है कि ऋषि एक पेड़ के नीचे बैठे हैं और उस पेड़ पर एक कौवा बैठा है। तो ऋषि पूछते हैं तीन बार, को रुक को रुक को रुक, कि हम क्या खाएँ क्या खाएँ क्या खाएँ? तो ऊपर से कौवा उत्तर देता है कि ऋतभुक, हितभुक, मितभुक।
अच्छा।
ऋतभुक का मतलब क्या होता है? ऋतु अनुसार। जैसे मैंने अभी आपके पहले प्रश्न के उत्तर में कहा कि जिस भौगोलिक परिस्थिति में आप रहते हैं वहाँ पर जो आपको उपलब्ध कराया है प्रकृति ने, आप उसको खाइए।
हम्म।
आजकल एक ट्रेंड चल रहा है कि भारत में बाहर से फलों का आयात किया जाता है, महँगे फलों का, एवोकेडो है, कीवी है, लोग उसको खाते हैं और लोगों को लगता है कि हम बहुत न्यूट्रिशियस खा रहे हैं। इसी तरह से जो विदेश के लोग हैं उन्होंने कभी आम नहीं खाया होता, वो यहाँ आम मंगा करके खाते हैं।
जी।
तो ये इसमें क्या है, आयुर्वेद कहता है कि ऋतु भुक, जो ऋतु के अनुसार जो आपको प्रकृति ने आपकी स्थानीय जलवायु में उपलब्ध कराया है वो आपके शरीर के लिए सबसे उत्तम है, आप उसको खाइए। और दूसरा है हित भुक। हित भुक का मतलब होता है कि जो हितकारी है, जो प्रियकर है। अब यहाँ पर भी एक बहुत समझने वाली बात है कि हितकारी का मतलब ये नहीं कि जो हमारी जिह्वा को अच्छा लगे, कि लोगों को लगता है कि हमें पिज्जा पसंद है, पास्ता पसंद है तो लोग वो खाने लग जाएँ। हितकारी का मतलब है जो आपके शरीर की प्रकृति के अनुकूल है। जैसे यदि किसी को कफ प्रधान दोष है, जिसको ये सब समस्याएँ रहती हैं, खांसी, जुकाम, नजला, तो उसको ऐसे भोजन से परहेज करना चाहिए जिसमें कफ की प्रवृत्ति बहुत ज्यादा है, क्योंकि वो उसका कफ और ज्यादा बढ़ा देगा।
हम्म।
इसी तरह से यदि किसमें पित्त का जो दोष है वो ज्यादा है, किसी को भोजन अपच रहता है, बहुत ज्यादा एसिडिटी रहती है और बर्पिंग होती है, तो उसको ऐसे भोजन से परहेज करना चाहिए जिसमें पित्त का कंपोनेंट बहुत ज़्यादा है, जैसे तला हुआ मिर्च वाला पदार्थ है। तो हमारा भोजन हित का हितकारी हो, मतलब जो हमारी प्रकृति है उसके अनुकूल हो। और तीसरा कॉन्सेप्ट जो है वो है आ, मितहारी, मितभुक, ऋतभुक, हितभुक और मितभुक। मितभुक का मतलब क्या होता है कि हम अपनी आवश्यकता के अनुसार खाएँ, जितनी हमारी जरूरत है हम उतना खाएँ। जैसा भी आपने कहा कि हम भोजन जब करते हैं तो हम देखते हैं कि जब तक हमारा मन नहीं भरता, लोग भोजन पेट भरने के बाद भी खाते रहते हैं क्योंकि मन नहीं भरा, और यही सबसे बड़ा बीमारियों का कारण है।
हाँ।
और आपको मैं एक चीज और यहाँ बताना चाहूंगा कि कुछ साल पहले अमेरिका में एक रिसर्च हुआ, क्योंकि ये जो जितनी रिसर्च होती है ये चूहों पर किए जाते हैं, क्योंकि मनुष्य पर ये रिसर्च नहीं किए जा सकते।
जी।
तो चूहों को दो श्रेणी में बांटा गया। एक श्रेणी के चूहों को उनका जितना ज़रूरी आहार है उससे दोगुनी मात्रा में खिलाया गया। और दूसरे श्रेणी के चूहों को जो उनकी ज़रूरत है उससे आधी <coughs> मात्रा में खिलाया गया। और आपको जानकर के हैरानी होगी कि जिनको दोगुना खिलाया गया, देखने में लगेगा कि उन्होंने ज़्यादा खाया, वो ज़्यादा हष्ट पुष्ट होंगे, ज़्यादा उम्र तक जिएँगे, लेकिन इसके विपरीत हुआ। जिनको दोगुना खिलाया गया, वो एक जो चूहे की औसतन आयु है उससे आधी उम्र में ही मर गए।
अच्छा। ओ।
और जिनको आधा खिलाया गया, उन्होंने चूहे की औसतन आयु से दोगुना ज़्यादा उनका जीवन था। तो कहने का मतलब क्या है कि हम कम खाएँ। आयुर्वेद में भी इस बात पर बहुत बल दिया गया है और ये जो बात वहाँ से निकल करके आती है कि मित भोग की हमारी जितनी ज़रूरत है, उसके पीछे भी एक कारण है, क्योंकि जो हम भोजन करते हैं, उस भोजन से जितनी ऊर्जा निकलती है, उस ऊर्जा का जो 60 प्रतिशत हिस्सा है, वो उस भोजन को पचाने में ही लग जाता है।
हम्म। हम्म।
तो यदि आपने सुबह गरिष्ठ भोजन किया, आपने पराठा खाया, आपने कुछ बटर लगा करके जैम, बटर, बहुत जो जिसको कहते हैं कि हैवी लोड जो जिसमें कार्ब लोड बहुत ज़्यादा है तो 10, 11, 12 बजे तक आपके शरीर की सारी ऊर्जा उसको पचाने में लगती है। फिर आप एक बजे फिर से एक भोजन करते हो, फिर उसमें बहुत सब कुछ है, फिर वो चार बजे तक डाइजेस्ट होता है, फिर आप पाँच बजे एक मिनी स्नैक लेते हो, फिर वो सात बजे तक डाइजेस्ट होता है and then you further overload your intestine with heavy dinner, फिर वो क्या है पूरी रात उसका डाइजेशन होता रहता है। तो हो क्या रहा है कि the entire power of your body, the entire energy of the body is most of the time it is utilized in digestion of the food. 24 में से 16-17 घंटे आपकी ऊर्जा जो है वो भोजन को ही डाइजेस्ट करने में लगी रहती है। तो जो ऊर्जा ऊपर उठती जिससे आपका ब्रेन कुछ एनहांस होता, आपके अंदर कुछ कैपेबिलिटी आती, कुछ थिंकिंग, कुछ क्रिएटिविटी आती, वो नहीं आती है। लोग हमेशा सुस्त रहते हैं, लोग हमेशा आलसी रहते हैं। वाई? क्योंकि वो जो सारी एनर्जी है वो अपने सारी एनर्जी सेंटर में इंटेस्टाइन पर कॉन्सेंट्रेट कर दी है कि फूड का डाइजेशन होता रहे, फूड का डाइजेशन होता रहे। तो हम हितकारी, मितकारी और ऋतभुक, हितभुक और मितभुक, इन तीन चीजों को हमेशा याद रखें।
ध्यान रखें। बहुत बहुत सुंदर बात बताई प्रवीण जी आपने। इसमें आ, मुझे ऐसा लगता है कि मैंने भी देखा है बचपन से ही कि लोग भूख के अनुसार भोजन नहीं करते। वो सुबह हो रही है तो उन्हें खाना है तो फिर दोपहर हो गया तो पेट में जगह है या नहीं है, वो सोचते हैं कि दोपहर हो गई तो अभी हमें लंच करना ही करना है चाहे कुछ भी हो, और रात हो गई तो अभी हमें डिनर करना ही करना है चाहे फिर भूख हो या नहीं, यानी तीन टाइम ये। जबकि मुझे ऐसा लगता है कि शरीर हमारा खुद ही हमें बताता रहता है कि हमें दो टाइम करना है, एक टाइम करना है, या फिर हमारी जैसे भी हमारा कार्य है उसी के अनुसार हमारा शरीर बताता है हमें कि हमें कितना भोजन और कितनी कितनी बार हमें भोजन करना चाहिए दिन में। और दूसरा ये है कि एक उपवास की जहाँ पर बात आती है कि उपवास हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, जैसे कि आजकल मोटापा बढ़ता जा रहा है और मोटापा बढ़ने के साथ साथ लोग ज़्यादातर भोजन को छोड़ना शुरू कर देते हैं और भोजन खाना बंद कर देते हैं। मेरे मेरे साथ भी इस तरह के बहुत सारे लोग हैं मेरे संपर्क में इस तरह के, जो उन्होंने भोजन खाना छोड़ दिया, फिर उसकी वजह से उन्हें वीकनेस आ गई। उस जानते नहीं कि भोजन को किस तरह से उपवास कैसे करना है, जैसे कि आजकल इंटरमिटेंट फास्टिंग के बारे में बहुत ट्रेंड में चल रहा है ये, तो इसके बारे में भी आप ज़रूर से ज़रूर बताइए कि उपवास कैसे हमें करना चाहिए, ये इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या है, इसको कैसे करें और मोटापे से कैसे हम बचें।
ये भी आपने एक बहुत वैलिड क्वेश्चन रेज किया है। जो ओबेसिटी है, सबसे पहले तो हम ये सोचते हैं, ये जानते हैं कि ये ओबेसिटी आजकल इतना बढ़ क्यों रहा है, because everybody is in under stress. Some if somebody is working in MNC, government job है, प्राइवेट जॉब है, so there is a lot of stress from the company, lot of stress from the organization. तो लोगों के जीवन में एक तनाव बहुत ज़्यादा रहता है। और साइंस ये कहता है, विज्ञान ये कहता है कि जब जब आपके अंदर तनाव बढ़ता है तो आपके अंदर एक भोजन के लिए उत्सुकता पैदा हो जाती है।
हम्म।
आपको, आप भोजन में सुख ढूँढने लगते हो, भोजन में आप आनंद ढूँढने लगते हो।
अच्छा।
इसलिए जो आप देखेंगे कि लोग जो है आजकल 30-40 साल के बाद ओबेसिटी बहुत बढ़ती जा रही है, चाहे मेल है चाहे फीमेल है, वो स्ट्रेस उसका एक कारण है।
हम्म।
और अभी आपको जानकर के भी हैरानी होगी कि ये भी एक आर्टिकल छपा था कि जैसे जो हमारी ऑनलाइन फूड एप्लीकेशंस हैं, जैसे स्विगी है, जोमेटो है, इसमें जब आप कोई भी ऑर्डर करते हैं तो वो जो ऑर्डर होता है वो आपकी मानसिक स्थिति को बताता है। मतलब कि जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं तो ऐसे लोग ऐसे ऑर्डर को टिक करते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा नमक है, बहुत ज़्यादा चीनी है या बहुत ज़्यादा कैफीन है, जैसे डबल शॉट कॉफ़ी और एक्स्ट्रा चीज़, पनीर और पिज़्ज़ा और जितने भी हाई कार्ब्स रिच ये जो फूड है। और ये जो फूड है, ये जो शुगर है, शुगर इज द किलर. आप इस चीज़ को याद रखिए, ये जो चीनी है, चीनी सफ़ेद जहर है। जब भी चीनी का सेवन होता है, चीनी आपके ब्लड में जाती है, एकदम से जो है शुगर बढ़ता है और वो जो शुगर है वो ब्रेन में एक सेंटर होता है, उसको हिट करता है। जैसे कोई अगर किसी को नशा है, चाय का नशा है, कॉफ़ी का नशा है, आ, शराब का नशा है, कोई ड्रग्स लेता है, तो वो जो ड्रग होती है वो एक ब्रेन के एक पर्टिकुलर सेंटर में जाकर के हिट करती है, उसको रिवॉर्ड सेंटर बोला जाता है।
हम्म।
तो उससे आपको बहुत अच्छा फील होता है। और जैसे ही ब्लड में उसकी जो अमाउंट है वो कम होने लगती है धीरे धीरे, चाहे शराब है या कोई भी एडिक्टिव सब्सटेंस है, तो फिर अंदर से एक अर्ज पैदा होती है कि अब और खाएं, अब और खाएं। आपने देखा होगा कि जो लोग चाय के बहुत एडिक्ट हो जाते हैं, उनको शाम को चार बजे चाय ना मिले तो उनको सिर दर्द होने लगता है, क्योंकि वो शरीर मांग कर रहा है, क्योंकि अब जो उसमें कैफीन है वो ब्लड में कैफीन कम हो रहा है, वो जो ब्रेन का सेंटर है वो कह रहा है और लाओ और लाओ।
ऐसे एडिक्शन शुरू होता है। तो ये शुगर का भी इसी तरह से एडिक्शन होता है। इसको हम बोलते हैं कि इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन। इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन का मतलब क्या होता है? आप कभी भी ये देखिएगा कि जब भी आप मीठा खाते हैं, आपको खाते ही तुरंत बहुत अच्छा लगता है।
हम्म हाँ।
ऐसा आपने देखा होगा, तुरंत खाते ही बहुत अच्छा लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
वो तुरंत खाते ही बहुत अच्छा क्यों लग रहा है? क्योंकि जैसे ही वो ब्लड में गया, तुरंत जो है वो ब्रेन का जो एक जो बटन है वो हिट होता है, इसको बोला जाता है रिवॉर्ड सेंटर, और वो लगता है बहुत अच्छा लगा। और जैसे ही उसकी अमाउंट कम होती जाएगी तो फिर क्या होगा, ब्रेन दोबारा से डिमांड करने लगेगा कि और मीठा और मीठा। फिर लोग ढूंढते रहते हैं घर में, फ्रिज खोल करके देखेंगे, सारे बॉक्सेस में देखेंगे, कहीं कुछ मीठा मिल जाए तो अच्छा लगेगा। तो इससे क्या है कि एक विशियस साइकिल बन जाता है। आप मीठा खाएँगे, दिमाग में हिट करेगा, रिवॉर्ड सेंटर जैसे ही कम होगा फिर वो कहेगा और लाओ और लाओ। तो ये एक साइकिल बन जाता है, एक चक्रव्यूह बन जाता है जिससे बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए जो है लोग एक बार अगर इस चक्र में फंस जाते हैं तो फिर वो ओबेसिटी बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, and there is no turn back. और अगर वो आपको उसको थोड़े दिन के लिए फोर्सफुली आप रोक भी दोगे तो उसका रिबाउंड बहुत ज्यादा होता है। इसलिए आपने देखा होगा कि लोग डिटर्मिनेशन करके एक हफ्ते में तीन किलो वजन कम कर देते हैं, लेकिन जैसे ही वो फास्टिंग या जो Exercise कम होती है तो उनका वजन एकदम से दो दिन में चार किलो बढ़ जाता है।
बिल्कुल ऐसा होता है।
क्योंकि प्रॉब्लम यहाँ है, ये एडिक्शन है, और इसी एडिक्शन का जो है, जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो फायदा उठा रही हैं। उनको पता है कि दिस इज एडिक्शन.
हाँ।
आप देखोगे कि एक छोटा सा बच्चा है, उसको जब चिप्स खिलाया जाता है, उस चिप्स के अंदर जो मसाला है उसमें कई ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो बच्चे के छोटे से ब्रेन में भी एडिक्शन पैदा कर रहे हैं। आप बच्चे को अच्छी से अच्छी चीज दीजिए, महँगे से महँगा फल दीजिए, वो कभी नहीं खाएगा। उसको वो चिप्स खाना है, क्योंकि उस चिप्स के अंदर जो मसाला है, हम सबको भी लगता है कि जो मसाला है वो बहुत अच्छा होता है, वो जो है वो आपके ब्रेन के रिवॉर्ड सेंटर के साथ एक एसोसिएशन बनाता है। और जैसे ही आप खाएँगे आपको इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन तुरंत जो है बहुत अच्छा लगेगा, और वही जो है शरीर फिर उसकी बार-बार मांग करता है कि और लाओ और लाओ और लाओ। तो ये जो है ओबेसिटी का मूल कारण है। जो इसको जो अगर मुझसे आप एक चीज पूछेंगे जो आज सबसे खतरनाक है, दैट इज शुगर, जो चीनी है, उसको पूरी तरह से जब तक हम नहीं छोड़ेंगे तब तक इस पूरे सर्कल में से हम बाहर नहीं निकल सकते हैं।
बाहर नहीं निकल।
तो ये ओबेसिटी है। और जहाँ इंटरमिटेंट फास्टिंग की बात है, इंटरमिटेंट फास्टिंग भी कोई नई बात नहीं है जो साइंस ने अब डिस्कवर की है। इसको जो है उपवास के रूप में बहुत पहले से जो है भारत में लोग करते आए हैं। और इसको जो है करने का सही जो तरीका है, सबसे पहले तो इंटरमिटेंट फास्टिंग होता क्या है। इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब होता है कि एक आप आंशिक उपवास रख रहे हो। उपवास में क्या है कि आप पूरा दिन भूखा रहते हैं, एक हफ्ते में एक दिन। तो इंटरमिटेंट फास्टिंग में क्या है कि आपको जो भी भोजन करना है आप आठ घंटे के अंतराल में कर लीजिए।
अच्छा।
और 16 घंटे के अंदर आप जो है फास्टिंग मतलब उपवास रखिए। जैसे आपने सुबह नौ बजे नाश्ता किया तो 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, पाँच साढ़े पाँच बजे तक आपका रात्रि का भोजन हो जाना चाहिए। उसके बाद अगले दिन सुबह नौ बजे तक आप जो है उपवास रखिए। तो इस आठ घंटे में आपको दो बार भोजन करना है, आप दो बार भोजन कर लीजिए, एक बार सुबह नौ बजे, एक बार शाम को पाँच बजे। बीच में भी अगर आपको कुछ खाना है तो आप खा सकते हैं। लेकिन ये जो उपवास का समय है इसमें आपको कुछ खाना नहीं है। आप पानी पी सकते हैं, गर्मियाँ हैं तो आप शिकंजी पी सकते हैं जिसमें नमक है, जिसमें नींबू है, लेकिन चीनी नहीं डालना है। आप नारियल पानी पी सकते हैं ताकि आपका हाइड्रेशन लेवल मेंटेन रहे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, लेकिन आप उस समय कुछ खाएँगे नहीं। तो अब इससे होता क्या है, इसका फायदा क्या है कि 16 घंटे के लिए आपने शरीर को आराम दिया। जो आपकी सारी ऊर्जा जो थी इंटेस्टाइन के आसपास लगी हुई थी भोजन को पचाने में, वो जो ऊर्जा है अब वो शरीर के अलग-अलग अंगों में जाने लगती है। आपको शुरू में समस्या आएगी एक हफ्ता दो हफ्ता, लेकिन दो हफ्ते के बाद आप खुद नोटिस करोगे कि जो आपका एनर्जी लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। लोग सुस्त पड़े रहते हैं अपने घरों में, कोई क्रिएटिविटी नहीं है। आपको लगेगा आपकी एनर्जी लेवल बढ़ रहा है, आपका अवेयरनेस लेवल बढ़ने लगता है, आपका कॉन्सेंट्रेशन जो फोकस है वो और ज़्यादा इंप्रूव होने लगता है। और इसके अलावा क्या है, जो एक्सेस लोड जो था इंटेस्टाइन पर वो कम होता है। और लॉन्ग टर्म वेज में आज तो बहुत इसकी एविडेंस आ गए हैं कि यदि आप इंटरमिटेंट फास्टिंग शुरू करते हैं एक बहुत जल्दी उम्र में, 20, 25, 30 साल की उम्र में, तो आपको हार्ट अटैक होने के चांसेस 50 से 60 परसेंट कम हो जाते हैं, किडनीज खराब होने के चांसेस 40 से 50 परसेंट। जो ब्रेन होता है आप देखोगे जैसे बूढ़ा होता जाता है इंसान, मेमोरी वीक होती जाती है। तो यदि कोई इंटरमिटेंट फास्टिंग करता है तो उसकी जो मेमोरी है वो बहुत लंबे समय तक शार्प रहती है, और तो और कैंसर होने के चांसेस भी जो है वो 70 से 80 प्रतिशत तक कम हो जाते हैं। मैं जर्मनी में था, वहाँ पर एक रिसर्च चल रहा था, तो जिनको कैंसर हो गया था, जिनको कीमोथेरेपी दी जाती थी, उन्होंने उनको भी दो कैटेगरी में डिवाइड किया। एक ग्रुप को जो है इंटरमिटेंट फास्टिंग पर रखा गया, दूसरे जो थे नॉर्मल तरह से भोजन लेते थे। तो देखा क्या गया कि जिनको इंटरमिटेंट फास्टिंग पर रखा गया उनके अंदर कीमोथेरेपी की डिमांड जो है वो 50 परसेंट कम हो गई, उनके अंदर कीमोथेरेपी के साइड इफेक्ट 60 टू 70 परसेंट कम हो गए। तो अब तो ये एक वेल एस्टेब्लिश्ड फैक्ट है, इसमें कुछ आ, ऐसा नहीं है कि ये कुछ अर्ली फेज डिस्कवरी है, अभी इसके बारे में बात हो रही है। तो एवरीबडी, अब तो आप सोशल मीडिया पर भी जाएंगे तो everybody is talking about intermittent fasting, लेकिन इसमें कुछ ध्यान हमें रखना होता है। अगर किसी को डायबिटीज़ है, जिनको इंसुलिन की ज़रूरत पड़ती है, जिनका शुगर लेवल बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है, एकदम से कम हो जाता है, एकदम से ज़्यादा हो जाता है, तो वो लोग इंटरमिटेंट फास्टिंग ना करें। और इसके अलावा यदि किसी को कोई गंभीर समस्या है, कोई टीबी है, कैंसर है, या और ज़्यादा शरीर में कोई सीरियस इलनेस है, जैसे किडनी फेलियर है, तो They should also refrain from intermittent fasting उनको भी इंटरमिटेंट फास्टिंग जैसी जो एक हार्ड एज टेक्निक्स है उनको फॉलो नहीं करना चाहिए। लेकिन जो स्वस्थ हैं उनको निश्चित रूप से जो है एक अर्ली उम्र से आप इसको शुरू कीजिए और इसके जो बेनिफिट्स हैं वो आपको लॉन्ग टर्म में ज़रूर दिखाई देंगे।
बहुत सुंदर। आ, देखना कितना छोटी छोटी सी चीज़ें हैं प्रवीण जी ने हमें बताई हैं कि छोटी छोटी सी चीज़ों पर हम ध्यान देकर अपने शरीर को कितना स्वस्थ रख सकते हैं। बहुत सारे परेशानियाँ किडनी से, लंग्स से, हार्ट से रिलेटेड आजकल लोग कितना इस परेशानियों से जूझ रहे हैं। हमें छोटे छोटे से बस सावधानी करनी, जैसे दो भोजन के बीच में हमें थोड़ा लंबा समय रख के बीच में छोटे छोटे जो हम कुछ कुछ खाते रहते हैं उसे बार बार ना खाएँ, उससे से भी बहुत फ़ायदा होगा। क्योंकि उपवास शब्द भी मुझे लगता है कि आयुर्वेद ने इसी से निकाला होगा कि थोड़ा उपवास करो, थोड़ा सा रेस्ट दो अपने शरीर को, उसे थोड़ा ऊर्जा को थोड़ा बनने दो शरीर के अंदर, और हीलिंग पावर को भी थोड़ा अपने बनने दो उसमें, तो एक्टिवेट होने दो उसको। तो ये बहुत ही, मैं भी करने वाली हूँ प्रवीण जी <laughs> इंटरमिटेंट फास्टिंग, मुझे बहुत ही सचमुच बहुत ही अच्छा लगा कि इसको हम रात बहुत समय समय तो हमारा सोने में ही निकल जाएगा, तो दिन में तो ये है कि भूख लगे तो हम कुछ खा ही लेते हैं, लेकिन रात का काफ़ी लंबा समय इसमें रात में निकल जाता है और सुबह नौ बजे तक हम आराम से नाश्ता कर सकते हैं। और आजकल मैंने जो gut is our second brain, यानी पेट हमारा दूसरा दिमाग है, इसके बारे में भी हमें कुछ ज़रूर से ज़रूर बताइए हमारे दर्शकों को कि इसमें कितनी सच्चाई है।
Gut is our second brain ये एक बहुत लेटेस्ट कॉन्सेप्ट है जो साइंस इसको वैलिडेट कर रहा है, लेकिन भारतीय संस्कृति में, आयुर्वेद में इसको बहुत पहले से ही समझा जा चुका है। आपने देखा होगा कि भारत के अंदर एक विधान है कि दोपहर को जब भोजन किया जाता है तो उसके बाद छाछ पी जाती है, लस्सी पी जाती है। क्योंकि वो जो छाछ है उसके अंदर क्या है, कुछ ऐसे प्रोबायोटिक्स हैं, कुछ ऐसे बैक्टीरियाज हैं जो हमारे लिए हेल्पफुल है। जनरली हमें लगता है कि बैक्टीरिया माने इन्फेक्शन जो हमारे लिए खतरनाक है, लेकिन बहुत से ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो हमारी हेल्प भी करते हैं, जो हमारे शरीर में जाकर के, हमारी आंतों में जाकर के ऐसे बहुत से केमिकल्स बनाते हैं जिनका हमारे शरीर पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। हमारे ब्रेन की डेवलपमेंट हो, हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना हो, या और भी बॉडी के ऐसे बहुत से फ़ंक्शंस होते हैं जिनके ऊपर उनका बहुत पॉजिटिव इफ़ेक्ट पड़ता है। तो इसीलिए हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जो बैक्टीरियाज हैं वो अच्छे से फ्लोरिश करते रहे इंटेस्टाइन के अंदर। इसीलिए जो है प्रोबायोटिक्स जो है दही, लस्सी, ये जो सब इंडियन ट्रेडिशन में कंज्यूम किया जाता है डेली बेसिस पर। आजकल आपको मार्केट में भी प्रोबायोटिक के कैप्सूल्स मिलेंगे या छोटे छोटे शॉर्ट्स मिलेंगे जो आपको प्रोबायोटिक्स की इंपॉर्टेंस बताते हैं। और होता क्या है कि अभी इस पर बहुत रिसर्च भी हुआ है, ख़ास तौर पर जो एक इंडियन साइंटिस्ट हैं जो अमेरिका में हैं, जिन्होंने इस पर सबसे ज़्यादा रिसर्च किया है। जैसे एक रिसर्च में क्या देखा गया कि चूहों को दो श्रेणी में बांटा गया तो एक तरह के जो चूहे थे उनको ऐसा भोजन दिया गया जो साधारण सबको चूहों को दिया जाता है, दूसरी कैटेगरी में ऐसा भोजन दिया गया जिसमें कोई भी बैक्टीरिया पनप ही ना पाए। तो थोड़े समय बाद ये देखा गया कि जिन चूहों को ऐसा भोजन दिया गया कि उनके अंदर बैक्टीरिया पनप ही ना पाए, उनका जो दिमाग था वो विकसित ही नहीं हो पाया।
अच्छा। ओ।
क्यों? क्योंकि वो जो बैक्टीरिया थे उनके इंटेस्टाइन में भी ऐसे सब्सटेंस बनाते हैं, ऐसे केमिकल्स बनाते हैं जो आपकी बॉडी के फंक्शनिंग के लिए, स्मूथ फंक्शनिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए खासतौर पर जैसे मैं एक बात को यहाँ हाईलाइट करना चाहूँगा, इंडिया में भी अभी एक जो है ट्रेडिशन आ रहा है कि लोग सुबह सुबह उठ करके एम्प्टी स्टमक जो है चाय पी रहे हैं, कॉफ़ी पी रहे हैं, हॉट बेवरेजेस ले रहे हैं। तो उससे होता क्या है कि जैसे ही आप पीते हो तो उसमें वो सीधा इंटेस्टाइन में जाएगा and it will kill all the bacterias. वो जो बेनिफिशियल बैक्टीरिया जो हमारे लिए लाभदायक है सबको मार देता। तो उससे क्या होगा कि अब आपको वो सब केमिकल्स नहीं मिलेंगे और अल्टीमेटली जो है आपको बहुत सी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ेगा। इसलिए इसको लोगों को अवॉइड करना चाहिए। और यदि आप मुझसे पूछें कि उन बैक्टीरियाज को अगर हम ग्रो करना चाहें तो हमें क्या करना चाहिए, तो एक तो सबसे पहले मैंने बताया प्रोबायोटिक्स आपको जो है इंक्लूड करना चाहिए, दही है, लस्सी है, खासतौर पर दोपहर के समय में यदि आपका आपकी प्रकृति उसके अनुकूल है। और दूसरा जो सुबह मॉर्निंग में ये जो चाय कॉफ़ी पीने का विधान है, लोगों को इससे अवॉइड करना चाहिए। और जो पहला ड्रिंक जो होना चाहिए, हमारे एक प्रोफेसर थे वो बहुत मजाक किया करते थे, वो कहते थे कि ये जो बैक्टीरियाज हैं दे लाइक ग्रीन स्टफ, जो हरी भरी सब्जियाँ होती हैं, अगर आप हरी भरी सब्जियाँ खा रहे हो तो it is a party for them, they become very happy. तो सुबह सुबह जो है आप एक हरी जो है, जिसको आजकल स्मूदी पीने का बहुत कल्चर है, smoothie is definitely way better than juice, क्योंकि जूस में जो पल्प है वो आप फेंक देते हो, लेकिन स्मूदी में वो जो पल्प होता है वो उसके अंदर ही होता है। So if you drink that it is very beneficial. आप सुबह उठ करके कोई भी हरी, जैसे जो भी आपको मिले, जैसे पालक की आप जो है कुकुम्बर के साथ बना सकते हैं, तो आप सुबह वो पीजिए। उससे क्या होगा कि ये फ्लोरिश करेंगे, that will be helpful for you on the long term basis. और जहाँ सब्जियों की भी बात आ रही है, मैं एक बात आपको यहाँ पर ये भी बताना चाहूँगा कि जो एक इंडियन कल्चर में जैसे सब्जी बनाई जाती है, हम लोग सब्जियाँ तो बहुत खाते हैं, लेकिन हमें सब्जी पकाने का तरीका नहीं आता। सब्जी को जो है बहुत हाई टेम्परेचर पर जो है बहुत देर तक पकाया जाता है, तो उससे क्या है कि जो सब्जी में जो विटामिन्स हैं, बहुत से ऐसे विटामिन्स होते हैं जो हीट सेंसिटिव होते हैं, मतलब अगर एक टेम्परेचर बढ़ता है तो वो मर जाते हैं। तो आपको लगेगा आप बहुत सी सब्जियाँ खा रहे हो, लेकिन आपने सबसे पहले तो उसको पका पका करके, तल करके, फ्राई करके उसके सारे विटामिन्स को किल कर दिया। फिर आपने उसमें बहुत सारा नमक, मिर्च, मसाला डाल करके उसके अंदर और ज़्यादा जो है सॉल्ट वगैरह डाल करके उसको और ज़्यादा हार्मफुल कर दिया। तो हमें लगता है कि वी आर कंज्यूमिंग वेजिटेबल्स, हमें बहुत अच्छा हम न्यूट्रिशियस Diet ले रहे हैं, but it is other way round. हम जो है जो चीज़ उसमें एडवांटेजियस है, जो लाभदायक है, उसको समाप्त करते हैं और उसमें हार्मफुल <laughs> मिर्च मसाला डाल करके फिर उसको कंज्यूम करते हैं। तो ये भी हमें ध्यान रखना चाहिए।
अच्छा, जैसे कि आपने हरी सब्जियों की बात की तो यहाँ पर एक क्वेश्चन एकदम मेरे दिमाग में आया कि आजकल तो इतना केमिकल और इतना पेस्टिसाइड्स सब्जियों के ऊपर डाला जाता है, तो यदि हम उसको कच्चा ऐसे कंज्यूम करते हैं, जैसे आपने कहा स्मूदी बनाकर या स्टीम करके सब्जियों को आप खा सकते हैं, तो उसमें या फिर वैसे कच्ची सब्जियों को भी आपने कहा कि थोड़ा पोर्शन हमारी थाली में कच्ची सब्जियों का भी होना चाहिए, तो वो फिर उससे कैसे हम बचें, वो पेस्टिसाइड्स जो केमिकल्स जो हमारी सब्जियों के ऊपर होते हैं एक तरीके से जब हम खरीद के लाते हैं मार्केट से, तो उसके लिए क्या करें?
ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड का। डेफिनेटली अब जो एक ग्रीन रिवोल्यूशन आया है जिसमें जो है पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड्स को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाने लगा, क्योंकि जो पॉपुलेशन जिस हिसाब से बढ़ रही है, अगर हम ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे तो ऐसा लगता है कि हम सबको भोजन ही नहीं दे पाएंगे।
बिल्कुल।
तो ये जो है ग्रीन रिवोल्यूशन के कारण ये सब प्रॉब्लम आ रही है। अ, सबसे पहले तो जितने भी बड़े शहर हैं, मुझे लगता है कि हर बड़े शहर में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा स्टोर होता है जहां ऑर्गेनिक फूड मिलता है। तो कोशिश कीजिए कि आप ऑर्गेनिक फूड को लेकर के आएँ। आपको लगता है कि थोड़ा महंगा है, हाँ बिल्कुल महंगा है, लेकिन लॉन्ग टर्म वेज में जो आपको वो मदद करेगा, जो आपको फ़ायदा पहुंचाएगा, वो आपके लॉन्ग टर्म वेज में जो बीमारी के बिल हैं उससे सस्ता पड़ेगा। तो आपको जो है इस चीज़ पर ध्यान देना है। जो लोग छोटे गाँवों में रहते हैं उनको कोशिश करनी चाहिए कि वो अपने खाने की जो सब्जियां हैं वो खुद उगाएं। खुद जो है लोग आजकल अपने टेरेस फार्मिंग भी करते हैं, जो खाने की सब्जियां हैं खुद अपने घर में उगाते हैं, यदि आपके पास समय है। लेकिन बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो व्यवहारिक नहीं है, लोगों के पास ना तो समय है ना स्थान है, तो ऐसे में क्या किया जाए? आपको बहुत से ऐसे ऑनलाइन प्रोडक्ट्स भी मिल जाएंगे जिनमें आप जैसे एक डिटर्जेंट में कपड़े को धोया जाता है, तो कुछ ऐसे डिटर्जेंट होते हैं जो सब्जियों को भी धो सकते हैं, तो आप वो खरीद सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर एक कोई सरल एक आपको साधारण सा तरीका मैं बताता हूँ जो मैं भी फॉलो करता हूँ कि जब भी आप सब्जियों को या फल को लेकर के आएँ तो एक बड़े बर्तन में पानी में जो है आप उसमें थोड़ा सेंधा नमक डालिए, थोड़ा हल्दी डालिए और थोड़ा सा उसमें विनेगर डाल दीजिए जो सिरका होता है, उसके अंदर सब्जियों को भिगो करके रख दीजिए, फलों को भिगो करके रख दीजिए 10-15 मिनट तक। फिर उसको निकाल करके सीधे जो नॉर्मल वाटर होता है उससे वॉश करके आप फ्रिज में रख सकते हैं। इससे काफ़ी हद तक जो है हम जो एक सुपरफिशियल लेयर है उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। और जब भी आप कंज्यूम करें, जैसे पहले कहा जाता था कि सेब खाएं तो उसका छिलका ज़रूर खाएं, लेकिन अब जो है जो सेब है उस पर एक कोटिंग की जाती है, उस पर एक रंग चढ़ाया जाता है ताकि वो लाल दिखे, फिर एक वैक्स की कोटिंग की जाती है ताकि वो दूर से चमकता हुआ दिखे। तो आप जब भी फल खाएं तो उसकी एक मोटी जो स्किन है उसको उतार करके खाएं, फलों के सब्जियों के जो है छिलका उतार करके खाएं।
मैंने तो खुद अपनी आँखों से देखा है दिल्ली में आज़ादपुर मंडी में जो मटर है और जो कुकुम्बर है, जो खीरा है, उसको हरे रंग से निकाला जाता है और फिर वह हरा वो चमकता हुआ रंग दिखाई देता है, दिखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वो केमिकल है। तो आप जब खीरा भी खा रहे हैं तो उसका जो है छिलका, जो एक मोटा छिलका उतार करके खाएँ, तो मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक जो है हम इसको भी अवॉइड कर सकते हैं।
तो चलिए, एक तो आ, बहुत अच्छी बात आपने बताई इसमें कि सुबह सुबह चाय नहीं पीनी चाहिए, चाय कॉफ़ी इस तरह की कोई भी चीज़ बिल्कुल नहीं पीनी चाहिए यदि हम सबको स्वस्थ रहना है तो। और दूसरा सब्जियों के बारे में जो आपने बताया, तो थोड़ा सी अगर सावधानी करते हैं तो मुझे लगता है कि हम लोग सभी बहुत सरल तरीके से स्वस्थ रह सकते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ी समस्या एक और आ रही है कि आजकल क्या होता है कि एम एन सीज़ कंपनीज में यंगस्टर स्पेशली जो काम कर रहे होते हैं, तो या फिर जो भी कोई काम कर रहा है एम एन सीज़ में काम कर रहे हैं या फिर नाइट में काम कर रहे हैं, नाइट शिफ्ट में काम कर रहे हैं, इस तरह के भी लोग हैं, तो उनको भोजन का जो उनका समय ही नहीं होता उनके पास कि सही समय पर, जैसे कि आयुर्वेद तो हमेशा बोलता है कि सही समय पर आप भोजन लीजिए, सूरज के छिपने से पहले आप भोजन को जो है कर लेना चाहिए आपको। तो फिर वो लोग किस तरह से अपनी हेल्थ को मेंटेन रखें, क्या करें वो ऐसा? स्पेशली मैं तो यंगस्टर के लिए बहुत चिंता होती है मुझे, क्योंकि वो समय से पहले बीमार हो रही होती हैं तो और उनको इतनी सारी परेशानियां हो रही होती हैं, तो वो अपनी हेल्थ को कैसे मेंटेन करें, ये ज़रूर से ज़रूर हमारे दर्शकों को आप बताइए।
देखिए, इसमें क्या है कि आ, सबसे पहले तो we have to fix our priorities. हमें अपनी जो प्रायोरिटीज़ हैं उसको फिक्स करना चाहिए। चाहे हम कहीं पर भी जाते हैं, नौकरी करते हैं, घर पर रहते हैं, हमें पता होना चाहिए कि ये जो शरीर है ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इसीलिए हम कहते हैं शरीर एक मंदिर है, body is like a temple and you have to take care of that. आपको उसको पूरी तरह से संभाल करना ही होगा। यदि आप ऑफिस भी जाते हैं तो आप अपने साथ में टिफ़िन लेकर के जाइए। आजकल तो हर ऑफिस में जो एम एन सीज़ हैं वहाँ फ्रिज होते हैं, माइक्रोवेव होते हैं, आप अपना भोजन रख सकते हैं, उसको स्टोर भी कर सकते हैं। क्योंकि और कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो उस पौष्टिक आहार प्रोवाइड भी करती हैं, तो rather than ordering pizza pasta at lunch break, आप अपने घर का भोजन जो है अपने साथ लेकर के जाइए। सुबह का जो नाश्ता होना चाहिए आपका वो पौष्टिक होना चाहिए, ताकि आपको सुबह और दोपहर में एक बहुत अच्छा मील मिल जाए, और शाम को जो है आप पाँच छः बजे जो है आप एक हल्का सा स्नैक है या फ्रूट लेकर के भी जो है उसको अपने एंड डे को एंड कर सकते हैं। अगर आपको दिन में दो मील्स भी अच्छे मिल जाते हैं, जैसे ब्रेकफास्ट आपने अच्छा किया, लंच आपने अच्छा किया, so that is good enough for you, वो आपके लिए बहुत अच्छा है। उससे जो आपके जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी हो जाएंगी। इसमें आपको थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा, आपको सुबह जल्दी उठना पड़ेगा, भोजन प्रिपेयर करना पड़ेगा ताकि आपको साथ लेकर के जाना है, और रात को सोने से पहले आप तैयारी करके सो सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो है मुझे लगता है कि अगर हम चाहें तो सब कुछ हो सकता है। ये एक एक्सक्यूज़ नहीं होना चाहिए कि हम जो है शाम तक काम करते हैं तो हमारा जो भोजन है उसकी जो इम्पोर्टेंट, हम उसको उतनी इंपॉर्टेंस नहीं दे सकते हैं। जैसे लेडीज़ हैं, जो फीमेल्स हैं, they give very importance to their body कि how they look and how they dress, because they think it is very important. तो likewise if we think that the body is very important, I have to take care of that. So I think उसका जो है हमें कहीं ना कहीं आंसर मिलता है।
हमें जो है उसमें पूरी सावधानी बरतनी चाहिए।
तो बिल्कुल बड़ी सही बात बताई आपने प्रवीण जी। और ये बिल्कुल एक उन लोगों के लिए ये सीख भी है कि जो लोग कहते हैं कि हम नहीं कर सकते, अपना ध्यान नहीं रख सकते क्योंकि हमारे पास टाइम ही नहीं है, तो थोड़ी सी मेहनत लगेगी आपको और घर का भोजन यदि आप कर सकते हो, घर से ही भोजन ले जा सकते हो, तो ये मुझे लगता है कि सबसे अच्छा चीज़ होगी हम जो करेंगे अपने अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए। लेकिन एक और फिर एक और क्वेश्चन आ रहा है कि आजकल जितना लोग उस तरीके से भाग रहे हैं उसी तरीके से बीमारियाँ भी बढ़ रही हैं, जैसे कैंसर की बहुत सारी समस्याएँ आजकल आ रही हैं, डायबिटीज़ हुआ या फिर कैंसर हुआ, तो ये बहुत ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं। तो ये क्यों इस तरह से बढ़ रहा है कैंसर, इसके लक्षण क्या हैं, इससे हम बच कैसे सकते हैं?
कैंसर का जो सबसे बड़ा कारण है, सबसे पहले तो समझते हैं कैंसर होता क्या है। हमारा जो शरीर है इसमें बनना और टूटना, यानी कि द क्रिएशन एंड डिस्ट्रक्शन, दोनों प्रोसेस जो है वो बैलेंस्ड वे में होता है। जैसे एक जो शरीर की सबसे छोटी से छोटी कोशिका है जिसको सेल कहा जाता है, जो शरीर की छोटी से छोटी इकाई है, वो डिवाइड होती है एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, लेकिन उस पर एक कंट्रोल होता है कि वो एक अनलिमिटेड प्रोडक्शन नहीं हो सकता। लेकिन कैंसर क्या है, कैंसर में ये जो बैरियर है ये समाप्त हो जाता है। तो वो जो एक किसी भी ऑर्गन का जो है अनलिमिटेड प्रोलिफरेशन होता है, फिर ये जो कैंसर्स की सेल्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा, इनको हम बोलते हैं the cells are hungry cells, वो जो है बहुत भूखी हैं, तो वो शरीर का सारा न्यूट्रिशन जो है खुद समाप्त कर देती है। व्यक्ति जो है एक बहुत, जैसे कहते हैं कि हड्डियों का ढांचा स्केलेटल बन जाता है और अल्टीमेटली ये पूरे सिस्टम को टेक ओवर कर लेती है and the person pass passes away, जो है डेथ हो जाती है। अब कैंसर का कारण क्या है? कैंसर के दो कारण हैं। एक तो है अनुवांशिक, जो हमें अपने माता पिता से मिलता है। जैसे आपने देखा होगा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब हिरोशिमा और नागासाकी पर जो है परमाणु बम गिराए गए थे, तो उसके बाद उनकी कई पीढ़ियों में जो है कैंसर बहुत ज़्यादा था, क्योंकि रेडिएशन एक्सपोजर इतना ज़्यादा हुआ, जो लोग बचे उनकी आने वाली जनरेशन्स में उनका जो जेनेटिक मेकअप है उसमें कुछ ऐसी म्यूटेशंस हो गई कि जिससे कैंसर होने के चांसेस बढ़ गए। अब जहाँ तक जेनेटिक बात है, मतलब जो अनुवांशिक है उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, उसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन एक दूसरा फैक्टर होता है एक्वायर्ड, जो हम खुद जो है बाहर से जो है एकत्रित करते हैं। जैसे यदि आप शराब ज़्यादा पीते हैं तो आपको लीवर कैंसर होगा, यदि आप मिर्च मसाला नमक बहुत ज़्यादा खाते हैं तो उससे स्टमक का कैंसर, इसोफेगस का कैंसर होता है। यदि आप इसी तरह से अगर जैसे कुछ एक खास फैक्ट्रीज में काम करने वाले जो लोग हैं उनको फेफड़ों का कैंसर होने के चांसेस होते हैं, स्मोकिंग ज़्यादा करने से जो है फेफड़ों का कैंसर होता है। तो ये बहुत से कारण हैं जिसको हम अवॉइड कर सकते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात हमने अभी कही, जो इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, जो आजकल भोजन में ये जो एलिमेंट्स हैं, इनसे भी जो है कैंसर के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो जो जेनेटिक है, जो हमें जेनेटिक मिलता है हम उसको अवॉइड करें, लेकिन जो एक्वायर्ड है कम से कम उसको अवॉइड करें। हमारे भोजन में जो है नियमितता हो, ज़रूर से, जैसे मैं यहाँ देखता हूँ कि जो वेस्ट है, वेस्ट में जो है कोलोरेक्टल कैंसर जो बड़ी आंत के कैंसर है वो बहुत ज़्यादा होते हैं।
अच्छा।
उसका कारण क्या है? क्योंकि जो भोजन जितनी देर तक हमारी इंटेस्टाइन में रहेगा उसको वो उतना ज़्यादा सड़ता रहेगा, उससे उतने ज़्यादा केमिकल्स निकलेंगे और वो उतना ज़्यादा कैंसर को करने का कारण बनेंगे।
हम्म
अगर आप हरी भरी सब्जियाँ खा रहे हैं, आप देखेंगे दो घंटे में आपका पेट खाली हो जाता है, आपको फिर से भूख लगने लगती है। लेकिन यदि आपने बहुत ज़्यादा मिर्च मसाला और जिसमें बहुत ज़्यादा फैट है बेसिकली, जैसे यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा मांस खाते हैं, मीट बहुत ज़्यादा खाते हैं और मांस को डाइजेस्ट करने में बहुत समय लगता है, तो वो इतने समय तक जो है वो इंटेस्टाइन में फूड रहेगा, उससे हार्मफुल सब्सटेंसेस निकलेंगे, तो वो कैंसर का कारण बनेगा ही बनेगा।
बहुत समय
तो ये क्या है, ये एक एक्वायर्ड फैक्टर है। इसलिए जो कैंसर है, आप देखेंगे कि जो आंतों के कैंसर्स हैं वो 90% उन्हीं लोगों में होते हैं जो नॉन वेज खाते हैं, जो मांसाहारी होते हैं। तो ये बहुत से फैक्टर्स हैं जो हम अवॉइड कर सकते हैं। Avoid smoking, avoid tobacco, avoid alcohol. और अभी कुछ दिन पहले मैं पन्ना गया था, मैं एक महीने वहाँ पर रहा, तो मैंने देखा कि वहाँ पर बहुत से मुझसे कई लोग मिलने के लिए आते थे, तो जो है सात आठ लोगों से मैं मिला जिनको तरह तरह के कैंसर्स थे। और सबसे बड़ी बात तो मुझे दुख इस चीज़ का होता था कि वो कैंसर ऐसे कारण से हुए जिनको अवॉइड किया जा सकता था।
हम्म।
जैसे तंबाकू से कैंसर हो रहा है, जैसे लोग जो है यहाँ पर मुँह में जो है तंबाकू रखते हैं, तो उससे क्या है कि कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
हाँ तमाम।
तो मेरे मन में था कि मैं वहाँ पर एक अवेयरनेस कैंप शुरू करूँ ताकि जो वहाँ के लोग हैं उनको एक अवेयरनेस हम दें, एक जागरूकता दें कि ये कारण है, अगर आप इनसे अवॉइड कर सकते हो तो कम से कम इन तरह के कैंसर से तो बचा जा सकता है। तो कहीं ना कहीं ये जितने भी कारण हैं हमें इनसे बचाव करना चाहिए, हमारा आहार सात्विक हो, संतुलित हो। और मुझे लगता है कि बहुत एक जिसको कहते हैं कि एक बहुत बड़े प्रोपोर्शन को जो है हम जो 60 टू 70 परसेंट कैंसर है उसको अवॉइड किया जा सकता है।
आज तक लगता था डॉक्टर प्रवीण जी कि कैंसर एक ऐसी बीमारी है कि जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता। ये सच बताऊँ तो ये बहुत ही सुंदर सी जानकारी आपने सभी को, ये मैसेज बहुत ही मतलब मुझे बहुत पर्सनली भी बहुत अच्छा लगा कि लोगों को इस बारे में पता होना चाहिए कि अनुवांशिक है, चलिए ठीक है, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि देखो कैंसर जैसी बीमारी से भी हम बचे बच सकते हैं। छोटी छोटी सी सावधानियाँ हमें करनी होती हैं, जैसे कि डॉक्टर प्रवीण जी बता रहे हैं। तो आप जो भी इस मैसेज को सुन रहे हो ज़रूर से ज़रूर ध्यान दें इस बात पर, ज़रूर से ज़रूर कि हम छोटी सी छोटी चीज़ें हैं बस, बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं हैं अपनी स्वस्थ अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए। तो एक डॉक्टर प्रवीण जी, जैसे कि आप अपने बारे में भी हमें बताइए कि आप अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए किस प्रकार का भोजन आप करते हैं, तो ये भी हमारे दर्शकों को बताइए ज़रूर से ज़रूर।
जैसे मैंने कहा कि जो आहार हमारा होना चाहिए वो शाकाहारी हो सबसे पहले तो। दूसरा, उसके अंदर जो सब्जियों की मात्रा बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। तो मैं भी यही कोशिश करता हूँ कि दिन में दो आहार हों, एक जो है सुबह और एक जो है शाम को पाँच बजे के आसपास। और जो भी मेरा भोजन है, मेरी कोशिश रहती है कि उसमें फल और सब्जियों की मात्रा बहुत ज़्यादा हो और सब्जियों में भी आधी कच्ची और आधी पकी हुई, ताकि सलाद की मात्रा ज़्यादा से ज़्यादा हो। और यदि आपको बीच में भूख भी लगती है तो आप फल आदि खा सकते हैं। और मतलब मैं कोशिश यही करता हूँ पूरी तरह से कि जो है आठ घंटे के अंदर अपने दो मील्स हो जाएं और उसके बाद सोलह घंटे की फास्टिंग हो, ताकि आपको इंटरमिटेंट फास्टिंग का भी बेनिफिट मिले और जो आप खा रहे हैं वो भी संतुलित है और वो भी जो है उसमें वेजिटेरियन कंपोनेंट होना चाहिए, हर ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियाँ होनी चाहिए। सब्जियाँ भी जो है मैंने बताया कि उसको पकाने का एक तरीका है। अगर आप उसको घी में उसको भून रहे हैं, उसको फ्राई कर रहे हैं, तो उससे क्या है कि उसके अंदर जो न्यूट्रिशियस एलिमेंट है आप उसको ख़त्म करते जा रहे हैं। जैसे एक पोटैटो है, आलू जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है अगर आप उसको उबाल करके खा रहे हैं। लेकिन होता क्या है कि आप उसको काट करके पहले उसको डीप फ्राई करते हैं फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए, फिर उसके ऊपर आप मसाला डाल देते हैं, तो उससे क्या है कि जो उसमें बेनिफिशियल कंपोनेंट था आपने पहले उसको डिस्ट्रॉय किया, फिर उसको हार्मफुल बनाया और फिर आप उसको कंज्यूम कर रहे हैं। अब जैसे बच्चों को चिप्स बहुत पसंद होते हैं, वो जो पोटैटो आप अगर अपने बच्चे को खिलाएंगे वो बहुत उसके लिए बेनिफिशियल है, लेकिन वही पोटैटो उबालने की जगह आपने उसको फ्राई किया, फिर फ्राई करने के बाद आपने उसके ऊपर मसाला लगाया और फिर वो जो एक पैकेट में बन करके आता है वो पैकेट 18 महीने पहले पैक हुआ है, तो इतना ज़्यादा वो जो एक बेनिफिशियल होना चाहिए था वो डिजास्ट्रस हो जाता है, प्लस उसके साथ जो एडिक्शन लगा हुआ है तो अल्टीमेटली वो प्रॉब्लम्स को इन्वाइट करता है। तो सब्जियां भी बनाएं तो उसमें ध्यान रखें कि हमारी सब्जियां बहुत कम तेल में और कम से कम जिसको कहते हैं वो तली हुई और कम से कम उसको ज़्यादा भूनने की और ज़्यादा उसको पकाने की कोशिश ना करें, नहीं तो उसके अंदर जो बेनिफिट है आप उसको लॉस कर देंगे और उसका कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं रहेगा।
बहुत सुंदर। तो देखिए, यदि आप भी स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आप भी डॉक्टर प्रवीण जी की तरह अपने संतुलित आहार आपको लेना है और हरी सब्जियां लेनी है। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें सैलड आपके इसमें आपकी Diet में रहे और समय पर आप भोजन करते रहे, बिना भूख के आप भोजन ना करें। बहुत सारी बातें आज हमें पता चली। तो डॉक्टर प्रवीण जी, आज हम एक आपके साथ रैपिड फायर सेशन भी हम आपके साथ करने वाले हैं। दो मैं आपको ऑप्शन दूंगी, आपको इसमें से एक ऑप्शन हमें फटाफट जल्दी जल्दी बताना है, ठीक है? तो सबसे पहला है हमारा, चलिए शुरू करते हैं, चावल या गेहूं?
गेहूं।
गेहूं या मिलेट?
मिलेट्स।
गुड़ या चीनी?
दोनों में से कुछ भी नहीं।
ये तो मुश्किल हो जाएगा। <laughs> मुझे भी मीठे का बहुत शौक है क्योंकि पिज्जा या पराठा?
दोनों में से कुछ भी नहीं।
ब्रोकली या गोभी?
गोभी।
ओके। ओट्स या दलिया?
दलिया।
रामदाना या साबुदाना?
रामदाना।
तो रामदाना, ठीक है, जो लोग नहीं जानते कि रामदाना क्या है, तो चौलाई को हम रामदाना बोलते हैं क्योंकि उत्तर भारत में चौलाई ही ज़्यादातर बोला जाता है। तो डॉक्टर प्रवीण जी की एक किताब भी है, हाँ, जिन्होंने जो इन्होंने किताब लिखी है मांसाहार और शाकाहार के ऊपर कि विनाश का पर्याय मांसाहार। तो उसमें बताया गया है कि शाकाहारी हमें क्यों होना चाहिए और मांसाहारी हमें क्यों नहीं होना चाहिए। तो जिसको भी ये किताब चाहिए वो भी हमें ज़रूर से ज़रूर संपर्क करें, कमेंट बॉक्स में वो लिख दें कि हमें ये किताब चाहिए। बहुत ही बढ़िया किताब है और आपको बहुत सारी जानकारी इस किताब से आपको मिलेंगी। तो मैंने भी इस किताब को पढ़ा है, आप ज़रूर से ज़रूर पढ़िए। इसमें कमेंट बॉक्स में इसमें लिखिए आपकी हमें किताब चाहिए तो हमारी संस्था आपसे ज़रूर से ज़रूर संपर्क करेगी। आप अपना फ़ोन नंबर उस पर सेंड कर देना, कमेंट बॉक्स में आप अपना फ़ोन नंबर अगर लिखना चाहे तो लिख देना। तो चलते चलते हम प्रवीण जी आपसे हमारी जो ऑडियंस है उसके लिए आप कुछ कहना चाहते हैं, हमें चलते चलते कुछ बताइए ऑडियंस।
देखिए, मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि the body is like a temple. ये जो शरीर है ये एक मंदिर है, हमें इसका इंचार्ज बनना चाहिए। हमें जो अच्छा लगता है, हमारी जो टंग टेस्ट बड को पसंद है, हमें वो नहीं जो हमारे शरीर के लिए बेहतर है, हम उसका चयन करें। आपको जान करके हैरानी होगी कि ये जो शरीर है ये प्रतिपल बदल रहा है। एक महीने के अंदर आपकी पूरी स्किन बदल जाती है, डेढ़ महीने के अंदर आपका पूरा लिवर बदल जाता है और एक साल के अंदर आपका पूरा जो शरीर है उसका अट्ठानवे प्रतिशत हिस्सा जो है पूरी तरह से बदल जाता है। यानी आप जो इस समय मुझे देख रहे हैं ये 2024 मॉडल है, 2023 मॉडल अब है ही नहीं। इसी तरह से, और ये जब स्ट्रक्चर फंक्शनल चेंजेस आ रहे हैं तो आप जो भी खा रहे हैं, जो भी आपको बाहर से इम्पल्सेस मिल रही हैं, जो भी आपको बाहर से फैक्टर इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, ये एक बहुत सकारात्मक भूमिका निभाते हैं आपके शरीर को पुनर्निर्माण में। तो आप बहुत सोच समझ करके अपने शरीर को फोकस में रखते हुए जो उस शरीर के लिए हेल्दियर है हम उसको कंज्यूम करें। हमारा जो बॉडी है उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उस पर फोकस हमारी Diet होनी चाहिए। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि हमारा भोजन कैसा हो, ऋत भुक, हित भुक और मित भुक। हम ऋतु के अनुसार जो हमारी परिस्थिति में, जो किसी भौगोलिक परिस्थिति में जो उपलब्ध है हम वो खाएं। हमारा भोजन हमारे शरीर की प्रकृति के अनुसार हो और हम अल्प मात्रा में खाएं, इंटरमिटेंट फास्टिंग करें। तो मैं यही मानूंगा कि यदि हम इन प्रिंसिपल्स को भी फॉलो करते हैं तो हम बहुत एक लिमिट तक जो है ओबेसिटी से भी बच सकते हैं, बहुत सी बीमारियों से भी बच सकते हैं और कैंसर जैसी गंभीर समस्याओं से भी बचा जा सकता है।
बहुत सुंदर। तो डॉक्टर प्रवीण जी ने बहुत सरल सरल से उपाय हमें स्वस्थ रहने के लिए बताए। यदि अभी भी हम स्वस्थ नहीं अपने आप को रख पा रहे हैं, अभी भी हम जागरूक नहीं हो पा रहे हैं, तो ये हमारा दुर्भाग्य होगा। तो डॉक्टर प्रवीण, आपका बहुत बहुत आभार, बहुत धन्यवाद आपका अपने व्यस्त समय में से हमें यहाँ पर हमें थोड़ा समय देने के लिए। अभी जो भी दर्शक हमें देख रहे हैं तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर लिखें कि आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा। और यदि आपका कोई सजेशन है तो वो सजेशन भी हमें ज़रूर से ज़रूर दीजिए। और भविष्य में भी यदि आप किसी और विषय पर या इसी विषय पर, वैसे तो आपको बहुत सारे जो आपके क्वेश्चन है उनका आंसर मिल गया होगा, लेकिन फिर भी स्वास्थ्य से रिलेटेड इतने सारे प्रश्न होते हैं हमारे दिमाग में तो वो कुछ ना कुछ तो बच ही गया होगा हमारे दिमाग में अभी भी। तो अगर आप चाहते हैं कि हम फिर से डॉक्टर प्रवीण जी को अपने प्रोग्राम में बुलाएँ या फिर हम इनको अपने प्रोग्राम में लाइव बुलाएँ जिनमें आप डायरेक्ट क्वेश्चन आप इनसे पूछ सकते हैं, तो भी हम ये भी हम कर सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर ज़रूर से ज़रूर बताएँ और हमारी इस वीडियो को आप इस पॉडकास्ट को शेयर करिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन है ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचनी चाहिए और सभी को इसका लाभ मिलना चाहिए। तो चलिए चलते हैं, अगली वीडियो में हम आपसे फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। प्रेम प्रणाम।